हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं cinnamon यानी दालचीनी से मिलने वाले 10 बहुत ही अमेजिंग बेनिफिट्स के बारे में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं दालचीनी इस्तेमाल करने के लिए, आपने सुन रखा है इसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में, लेकिन फिर भी आप कंफ्यूज्ड हैं कि क्या इससे वाकई में कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, क्या आपको इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या फिर आपके माइंड में आ रहा है कि क्या इससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, तो इस वीडियो में इन सभी बातों को हम पूरी तरह क्लियर करेंगे और आपको बताएंगे कि क्या दालचीनी आपके लिए वाकई में एक अच्छी चीज़ है, क्या-क्या बेनिफिट्स इससे आपको मिलने वाले हैं, क्या-क्या पोटेंशियल साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और किस तरह से इसको आपको इस्तेमाल करना चाहिए। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है और आपको बहुत सारा ज्ञान, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिलने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, cinnamon एक ऐसी हर्ब है जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, डिलीशियस और बहुत ही ज़्यादा एरोमेटिक होती है और यही वजह है कि हज़ारों साल से हमारे इंडिया की अलग-अलग तरह की डिशेस में, अलग-अलग तरह की करीज़ में इसका इस्तेमाल होता चला आया है। बट रिसेंटली ये भी कुछ स्टडीज़ हुई हैं जिससे इस बात का कंफर्मेशन मिल गया है कि जो cinnamon है इसके अंदर बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स आपके लिए छुपे हुए हैं। Cinnamon के अंदर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आपको एंटीऑक्सीडेंट्स मिलते हैं और ये जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो cinnamon के अंदर यानी दालचीनी के अंदर आपको मिलते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इनफैक्ट ये इतने ज़्यादा पावरफुल होते हैं कि जब रिसर्च की गई और इसको कंपेयर किया गया बाकी दूसरी हर्ब से जो कि एंटीऑक्सीडेंट रिच होती हैं, तो उससे ये बात पता लगी कि जितनी भी हर्ब्स थीं जो कि एंटीऑक्सीडेंट्स का बहुत अच्छा सोर्स मानी जाती थी, उन सब में सबसे ज़्यादा पावरफुल जो एंटीऑक्सीडेंट्स थे वो cinnamon यानी दालचीनी के अंदर पाए जाते थे। इनफैक्ट अभी तक हम लोग सोचते थे कि लहसुन के अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो बेस्ट होते हैं, लेकिन रिसर्च से ये बात भी साबित हो गई कि दालचीनी के अंदर पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स जिनको पॉलीफिनोल्स बोलते हैं, वो लहसुन के अंदर पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट से भी ज़्यादा पावरफुल हैं। तो आप कह सकते हैं कि जितनी भी हर्ब्स या स्पाइसेस आज की डेट में दुनिया में अवेलेबल हैं, cinnamon के अंदर पाए जाने वाले जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो सबसे बेस्ट होते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट्स हमारी एजिंग की जो प्रोसेस होता है उसको स्लो डाउन करते हैं और बहुत सारी बीमारियां हैं जो कि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से हमारी बॉडी के अंदर पैदा होती हैं, उनको भी रोकने का काम करते हैं।
cinnamon के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं, यानी ये बॉडी के अंदर होने वाले इन्फ्लामेशन को कम करती है। इन्फ्लामेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो कि हमारी बॉडी के अंदर दर्द, सूजन, रेडनेस और बाकी बहुत सारी तरह की बीमारियों को पैदा करता है, या आप कह सकते हैं कि बहुत सारे इन्फेक्शंस के नतीजे में हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन पैदा हो जाता है। तो ये जो cinnamon है ये आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन को कम करती है। अगर आपको आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, उसमें इन्फ्लामेशन है जोड़ों में, तो उसको कम करती है। हार्ट के अंदर अगर आपके कोई इन्फ्लामेशन है तो उसमें इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। यानी बॉडी की किसी भी पार्ट में कोई इन्फ्लामेशन अगर आपको मिल रहा है, हो रहा है, तो उसमें आपको इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। cinnamon आपके हार्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। अगर आप कोई हार्ट पेशेंट हैं या आपको रिस्क है कोई हार्ट डिजीज़ होने का, या आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है या बीपी बढ़ा हुआ है, या किसी भी तरह की आपको कोई आर्टरी वाली डिजीज़ है, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ है, तो उस केस में आपके लिए cinnamon एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी हो सकती है। cinnamon जो है ये आपकी बॉडी के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को कम करती है। इनफैक्ट इतना ज़्यादा अच्छा इफेक्ट है इसका कोलेस्ट्रॉल के ऊपर कि जो आपका टोटल कोलेस्ट्रॉल है उसको कम करती है, जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल होता है यानी जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है उसको भी कम करती है। और सबसे बढ़िया बात जो इसकी है वो ये कि ये आपके एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है, यानी जो गुड कोलेस्ट्रॉल है उसको बढ़ा देती है और जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको कम कर देती है। तो ओवरऑल आपका जो लिपिड प्रोफाइल है, जो कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल है, उसको बहुत ही अच्छी तरह से मेंटेन रखने का काम करती है ये cinnamon. और इसके साथ साथ रिसर्च से ये भी बात पता लगी है कि cinnamon आपके ब्लड प्रेशर को भी मॉनिटर करने का, कम करने का काम करती है। तो अगर आपको ब्लड प्रेशर भी बढ़ा हुआ रहता है तो उस केस में भी आप cinnamon को इस्तेमाल कर सकते हैं। cinnamon आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन सेंसिटिविटी को भी बढ़ाती है। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो कि ब्लड शुगर को मॉनिटर करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए ज़रूरी होता है। कई बार डायबिटीज़ के केस में आपके अंदर या तो इंसुलिन की कमी हो जाती है या फिर इंसुलिन रेजिस्टेंट हो जाती है आपकी बॉडी। तो अगर इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से आपकी बॉडी के अंदर ब्लड शुगर बढ़ रही है, आपको डायबिटीज़ हो रही है, जिसको हम आमतौर पे डायबिटीज़ टाइप टू भी कह देते हैं, तो उस केस में cinnamon का बहुत ही अच्छा रिजल्ट पाया गया है। cinnamon आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देती है। तो अगर आपकी बॉडी के अंदर सेंसिटिविटी कम हो गई है और उसकी वजह से आपका ब्लड शुगर बढ़ रहा था, तो उस केस में भी आपको ये काफ़ी फ़ायदा करेगी। अगर आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन कम बन रही है तो उस केस में भी आपको ये कहीं ना कहीं बेनिफिट देगी। और उसकी वजह ये है कि जब आपकी सेंसिटिविटी बढ़ती है तो इवन कम क्वांटिटी में इंसुलिन भी आपको ज़्यादा बेनिफिट हासिल कराती है, यानी ज़्यादा आपकी जो ब्लड शुगर है उसको लोअर करने का काम करती है।
आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाने के साथ साथ ये आपकी ब्लड शुगर को डायरेक्टली भी रेगुलेट करने का काम करती है। अब आप सोच रहे होंगे कि डायरेक्टली कैसे ये आपकी ब्लड शुगर को कम करती है। देखिए, जो cinnamon होती है ये आपकी बॉडी के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म होता है, जो ब्रेकडाउन होता है, जो डाइजेशन होता है, उसको स्लो डाउन कर देती है। तो जो आप जो भी कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं वो स्लोली स्लोली आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब होते हैं और इसकी वजह से आपका जो ब्लड शुगर है वो अचानक से एकदम से नहीं बढ़ पाता है और किसी ना किसी हद तक वो मॉनिटर रहता है। इसके साथ साथ cinnamon आपके ब्लड के अंदर शुगर एब्जॉर्ब होना भी कम कर देती है और कहीं ना कहीं ये इंसुलिन को भी मिमिक करती है, यानी जो इंसुलिन है उसकी तरह ये एक्ट करती है और आपकी जो बॉडी की सेल्स हैं उनको ब्लड शुगर अपटेक करने में मदद करती है और इसकी वजह से आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो बहुत तेज़ी से कम होता है। तो अगर आप डायबिटीज़ से पीड़ित हैं, चाहे वो डायबिटीज़ टाइप वन हो चाहे वो डायबिटीज़ टाइप टू हो, इन दोनों ही केसेस में आप cinnamon को इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया ये आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को भी बढ़ा रही है और डायरेक्टली भी आपकी ब्लड शुगर के ऊपर ये कहीं ना कहीं असरअंदाज हो रही है। तो ये दोनों ही फैक्टर्स मिलके डायबिटीज़ में आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स देते हैं। Cinnamon आपको न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीजेस से भी सेफ रखती है, यानी आपका जो ब्रेन फंक्शन है उसको प्रॉपर तरीके से चलाती रहती है, आपके ब्रेन को, आपके न्यूरॉन्स को स्ट्रेंथन करती है और उनके डीजेनरेशन को कम करती है। दो ऐसी बीमारियां होती हैं जो कि न्यूरो डीजेनरेशन की वजह से आपकी बॉडी के अंदर, आपके ब्रेन के अंदर इनफैक्ट पैदा होती हैं। एक होती है अल्जाइमर्स डिजीज़ और एक होती है पार्किंसंस डिजीज़। तो अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं cinnamon का तो इन दोनों ही प्रॉब्लम से आप अपने आप को सेफ रख सकते हैं। आपके अंदर इन दोनों ही प्रॉब्लम्स के होने के चांसेस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं अगर आप cinnamon रेगुलर यूज़ करते हैं तो। Cinnamon हम सभी को कैंसर जैसी ख़तरनाक बीमारी से भी सेफ रखने का काम करती है। रिसर्च से ये बात पता चली है कि अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं cinnamon का तो इससे आपकी बॉडी के अंदर कैंसर सेल्स ग्रोथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। या फिर अगर खुदा ना खास्ता किसी को कैंसर की प्रॉब्लम है तो उस केस में जो सेल्स की ग्रोथ होती है, जो कैंसर सेल्स की ग्रोथ होती है, उसको भी लिमिट करने का, कम करने का, रिड्यूस करने का काम cinnamon कर सकती है। Cinnamon के अंदर एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ भी बहुत अच्छी पाई जाती हैं। अगर आपकी बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन है, चाहे वो बैक्टीरिया का है चाहे वो फंगस का है, तो इन दोनों ही को कम करने के लिए cinnamon बहुत इफेक्टिव रेमेडी हो सकती है।
एच आई वी एड्स जैसे ख़तरनाक इन्फेक्शन से लड़ने में भी आपको cinnamon बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। कुछ एच आई वी एड्स से पीड़ित लोगों के ऊपर जब रिसर्च की गई और उन्हें cinnamon का एक्सट्रैक्ट दिया गया तो ये देखा गया कि जो एच आई वी एड्स का इन्फेक्शन था वो काफ़ी हद तक कंट्रोल हुआ cinnamon लेने की वजह से। Cinnamon आपको वेट लॉस करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। इनफैक्ट 99% लोग इस cinnamon को सिर्फ और सिर्फ वेट लॉस के लिए ही इस्तेमाल करते हैं, जबकि वैसे इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन मोस्टली लोग जो इसको इस्तेमाल करते हैं, इसको जानते हैं, वो वेट लॉस के लिए जानते हैं। और वेट लॉस करने के लिए भी कुछ रिसर्चेज इस पे हुई हैं जिससे ये बात पता चली कि cinnamon आपकी बॉडी के अंदर थर्मोजेनेसिस को बढ़ा देती है। थर्मोजेनेसिस यानी आपकी बॉडी के अंदर हीट पैदा करती है cinnamon, और ये हीट पैदा करने का जो प्रोसेस है इसके दौरान आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा कैलोरीज बर्न करती है। तो एक तो ये चीज़ है जिसकी वजह से आपको वेट लॉस में मदद मिलती है, और दूसरी चीज़ जो है वो ये कि cinnamon आपके विसरल फैट को कम करने का काम करती है। विसरल फैट यानी जो हमारा एब्डोमेन होता है, पेट होता है, इसके अंदर जितने भी ऑर्गन्स होते हैं उनको बोलते हैं विसरा, और ये सभी ऑर्गन्स के आसपास एक फैट की परत जमा होती है जो कि शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है, कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करने का काम करती है। लेकिन अगर ये फैट की परत ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसकी वजह से हमारा जो टमी है वो बढ़ जाता है, हमारी तोंद निकल आती है। तो जब ये आपके विसरल फैट को कम करता है cinnamon, तो इसकी वजह से आपका जो टमी फैट है वो ओवरऑल कम होता है और आपका पेट है, जो तोंद है, वो कम होनी शुरू हो जाती है। अब बात करते हैं कि आपको cinnamon किस तरह इस्तेमाल करनी चाहिए जिससे इसका मैक्सिमम मेडिसिनल बेनिफिट आपको मिल सके। तो देखिए, वैसे तो cinnamon को इस्तेमाल करने के बहुत सारे तरीके हैं, हम लोग आमतौर पे अपने खानों में भी इसको इस्तेमाल करते हैं, करीज़ में डाल लेते हैं, लेकिन अगर आप इसके मेडिसिनल बेनिफिट्स लेना चाहते हैं तो इसके मेनली तीन तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप साबुत cinnamon ले लीजिए, एक दो से ढाई इंच का टुकड़ा ले लीजिए और उस टुकड़े को रात को सोते समय एक ग्लास नॉर्मल पानी के अंदर आप भिगो दीजिए और सुबह जब आप उठें तो सुबह खाली पेट उस पानी को एज it is P लीजिए। दूसरा तरीका ये है कि आप जो भी खाना बनाते हैं, कुछ अगर आप मीठा बनाते हैं इनफैक्ट, तो उस मीठे के अंदर जो शुगर आप डालते हैं उसको रिप्लेस कर दीजिए आप cinnamon पाउडर से। Cinnamon के अंदर एक हल्की सी मिठास भी पाई जाती है नेचुरल, और एक हल्की सी खुशबू भी पाई जाती है, और इसको आप एज ए नेचुरल स्वीटनर इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा तरीका है कि आप इसको चाय के अंदर डाल के ले सकते हैं। चाय के अंदर आप इसको साबुत भी डाल सकते हैं या फिर इसका पाउडर भी डाल सकते हैं। तो आप ग्रीन टी के अंदर भी इसको डाल सकते हैं, नॉर्मल टी के अंदर, दूध वाली टी के अंदर, ब्लैक टी के अंदर, किसी भी तरह की चाय के अंदर इसको आप डाल के ले सकते हैं। इनफैक्ट दूध के अंदर भी आप इसको पका कर ले सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिसकी मदद से आप cinnamon के जो मेडिसिनल बेनिफिट्स हैं उनको हासिल कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि डोज इसकी कितनी लेनी चाहिए।
पर डे अगर आप तीन से छः ग्राम तक cinnamon लेते हैं तो इतना इनफ है इसके मेडिसिनल बेनिफिट्स लेने के लिए, आपको इससे ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने आज कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करिए। हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ताकि आने वाले समय में भी इस तरह की वीडियोस आप देख सकें। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.